तो चलिए आ गया है 5 सितंबर का तारीख, Chhattisgarh ब्रेकिंग न्यूज अपडेट, ताज़ा बड़ी खबरें बताएंगे। Chhattisgarh सभी जिलों का हालचाल भी आप लोगों को सुनाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों सरकारी कार्यक्रमों, सरकारी नई योजनाओं, स्वास्थ्य, शिक्षा, कृषि कार्य पर भी बड़ी खबरें बता के चलेंगे। तो पूरी जानकारी के लिए पूरी वीडियो पर बने रहिएगा, आप लोग पूरा वीडियो देखते रहिए। और आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर से दबा दीजिए। वीडियो पसंद आने पर लाइक और शेयर भी जरूर से कर दीजिए। चलिए दोस्तों फटाफट आगे बढ़ते हैं और आज की पहली बड़ी खबर हम आपको सुना के चलते हैं। जी हाँ दोस्तों, राज्यपाल अनुसुईया उइके कोरोना पॉजिटिव, 15 सितंबर तक क्वारंटाइन। जी हाँ, देश भर में कोरोना का संक्रमण तेजी से फैल रहा है। रोजाना अलग अलग राज्यों से हजारों नए मामले सामने आ चुके हैं। कई राजनेता भी संक्रमण की जद में आ चुके हैं। इसी बीच खबर आ रही है कि Chhattisgarh की राज्यपाल अनुसुईया उइके कोरोना संक्रमित पाई गई हैं, जिसके बाद उन्होंने खुद को आइसोलेट कर लिया है। हालांकि अभी राज्यपाल उइके अपने गृह जिले छिंदवाड़ा में है, वो 15 सितंबर तक क्वारंटाइन रहेंगी। इस बात की जानकारी Chhattisgarh राज्यपाल के ऑफिशियल ट्वीट हैंडल से मिली है। तो चलिए फटाफट आगे बढ़ते हुए दूसरी और बड़ी खबरें सामने आ रही हैं। जी हाँ दोस्तों, Chhattisgarh के सभी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों में होगी कोरोना की जांच। बड़ी खबर सामने आ रही है। स्वास्थ्य विभाग ने प्रदेश में प्रतिदिन बाईस हजार सैंपल कलेक्शन एवं जांच का लक्ष्य रखा है। कोविड नाइन्टीन के बढ़ते मामलों पर नियंत्रण के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की जांच हेतु सभी जिलों के लिए लक्ष्य तय किए गए हैं। R T P S C R और टू not machine के जांच के लिए सभी जिलों में सैंपल संकलित किए जा रहे हैं। वहीं रैपिड एंटीजन किट से भी सभी जिलों के कोरोना संक्रमण में संभावित मरीजों की जांच की जा रही है। दूसरी ओर खबर आ रही है, आंगनबाड़ी खोलने के फैसले से नाराज संघ, कोई संक्रमित हुआ तो हमारी जिम्मेदारी नहीं है। जी हाँ, कोरोना संक्रमण के बीच सरकार ने आंगनबाड़ी केंद्रों को खोलने की अनुमति दे दी, लेकिन सरकार के इस फैसले को लेकर आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका संघ ने नाराज जताई है। मामले को लेकर कार्यकर्ता और सहायिका संघ ने कल मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपना फैसला किया है। संघ सरकार के फैसले को लेकर आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायता संघ ने कहा कि कोरोना से तेजी बढ़ रही संक्रमण के समय आंगनबाड़ी केंद्रों को खोलना सही नहीं होगा। आंगनबाड़ी में अगर किसी बच्चे को कोरोना हुआ तो हमारी जिम्मेदारी नहीं होगी। वर्तमान जैसी व्यवस्था चल रही है, हितग्राहियों के घरों का सूखा राशन पहुंचाने का, उसे चलाने का जो कार्यक्रम चल रहा है उसको चलने देना चाहिए था। हालांकि हम आपको बताना चाहेंगे, सरकार ने प्रदेश के सभी आंगनबाड़ी केंद्रों को 7 सितंबर से खोलने का आदेश जारी कर दिया है, लेकिन कंटेनमेंट जोन में आने वाले आंगनबाड़ी केंद्र नहीं खोले जाएंगे। 3 से शुरू होकर 6 सितंबर तक आंगनबाड़ी केंद्रों के सैनिटाइज किया जाएगा। चलिए चलते दोस्तों अगली बड़ी खबर पर। जी हां दोस्तों, सीएम भूपेश बघेल दिल्ली रवाना, इस पर हो सकती है चर्चा। Chhattisgarh के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल शुक्रवार दोपहर दिल्ली के लिए रवाना हो गए हैं। वहां वे कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष सोनिया गांधी सहित अन्य नेताओं से मुलाकात करेंगे। माना जा रहा है कि सोनिया गांधी उनकी मरवाही विधानसभा उपचुनाव और मंडल निगमों की लिस्ट पर चर्चा हो सकती है। पूर्व मुख्यमंत्री अजीत जोगी के निधन से मरवाही की सीटें खाली है। यह मरवाही विधानसभा उपचुनाव अट्ठाईस अक्टूबर तक होने हैं। अभी तक प्रत्याशी चयन के लिए कोई नाम तय नहीं किया गया है। पूर्व सीएम अजीत जोगी का गढ़ रही मरवाही विधानसभा और उनके बेटे अमित जोगी पहले ही चुनाव लड़ने की घोषणा कर चुके हैं। वहीं कांग्रेस सीट अपने पाले में डालने की जुगाड़ लगा रही है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और Chhattisgarh लेटेस्ट कोरोना अपडेट हम आप लोगों को बता के चलते हैं। जी हाँ, प्रदेश पे दो हज़ार दो सौ चौरासी नए केस और कुल मरीजों की संख्या सैंतीस हज़ार नौ सौ उनहत्तर पर जा पहुंची। जी हाँ दोस्तों, राजधानी में गुरुवार को सात सौ बारह और प्रदेश में कोरोना के दो हज़ार दो सौ चौरासी नए मरीज मिले हैं। एक्टिव की केस अगर हम बात करें तो अठारह हज़ार सात सौ दो है। अठारह हज़ार नौ सौ पचास मरीज स्वस्थ हो गए हैं, जो कुल मरीजों की आधे से अधिक हैं। पिछले चौबीस घंटे में सात सौ तीस मरीज को डिस्चार्ज किया है, जिसमें रायपुर के दो सौ अड़तीस मरीज हैं। इस दौरान प्रदेश के सोलह लोगों की जान गई है, जिसमें दस रायपुर की है। कोरोना से अब तक प्रदेश में तीन सौ सोलह और राजधानी में एक सौ पैंसठ लोगों की मृत्यु हो चुकी है। राजधानी में संक्रमण बढ़ने की वजह यहाँ के कुल मरीजों की संख्या चौदह हज़ार एक सौ चौंसठ हो गई है, जिससे साढ़े सात हज़ार से ज़्यादा लोग कोविड सेंटर और अस्पताल में भर्ती हैं। चलिए फटाफट आगे बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, Chhattisgarh लोक सेवा आयोग की परीक्षा अठारह से इक्कीस अक्टूबर तक होगी। जी हाँ, जारी हुआ टाइम टेबल। जी हाँ, कोरोना संकट के बीच Chhattisgarh सरकार ने पीएससी की मुख्य परीक्षा कराने का निर्णय किया है। इसको लेकर Chhattisgarh लोक सेवा आयोग के शुक्रवार को टाइम टेबल भी जारी कर दिया है। सीजीपीएससी की मुख्य परीक्षाएं अठारह अक्टूबर से शुरू होगी, जो कि चार दिन यानी कि इक्कीस अक्टूबर तक चलेगी। इसके लिए रायपुर सहित पाँच जिलों में सेंटर बनाए गए हैं। देख सकते हैं दो पाली में परीक्षाएं होगी, सुबह नौ बजे और दोपहर दो बजे से होगी। जी हाँ, आयोग की ओर से दो सौ बयालीस पदों पर विज्ञप्ति निकली गई है, जिसकी परीक्षा सत्रह जून से बीस जून के बीच होनी थी, लेकिन कोरोना संक्रमण के चलते टाल दिया गया था। अब परीक्षा जो है दो पालों में होगी, सुबह नौ बजे से बारह बजे तक, फिर दोपहर दो बजे से पाँच बजे तक। और परीक्षा सेंटर की अगर हम बात करें तो रायपुर सहित दुर्ग, भिलाई, बिलासपुर और अंबिकापुर में एग्जाम सेंटर बनाए गए हैं। इस परीक्षा के अंतर्गत अगर हम प्रवेश पत्र की बात करें तो आयोग की ओर से जारी टाइम टेबल के अनुसार पहले दिन पहली ही में ही जो लैंग्वेज है भाषा उसकी दूसरी पाली में निबंध का पेपर होगा। बाकी तीन दिन जनरल स्टडीज पर पेपर होंगे। आयोजक की ओर से स्पष्ट किया गया है कि किसी भी अभ्यर्थी को अलग से एडमिट कार्ड नहीं भेजा जाएगा। अभ्यर्थी W W dot P S C dot C G dot G O V dot in से प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अगली बड़ी खबर हम आपको सुनाते हैं। जी हाँ, आत्महत्या के मामले में Chhattisgarh के आंकड़े आपको चिंतित कर सकती है। नेता प्रतिपक्ष धरमलाल कौशिक ने 2019 की नेशनल क्राइम ब्यूरो की रिपोर्ट के आधार पर Chhattisgarh में आत्महत्या के बढ़ते मामलों पर चिंता जताई है। Chhattisgarh में आत्महत्या के मामले बढ़े हैं। कौशिक ने कहा कि रिपोर्ट में स्पष्ट है कि 2019 में प्रदेश के आत्महत्या करने वालों की दर में आठ दशमलव तीन प्रतिशत की वृद्धि हुई है, जो कि पूरे प्रदेश के लिए अफसोसजनक है। 2019 में सात हज़ार छः सौ उनतीस लोगों ने आत्महत्या की है, जो पूरे देश में नौवें नंबर पर है। कौशिक ने बताया कि देश में कई प्रदेशों में आत्महत्या की दर पिछले साल के मुकाबले घटी है। इसमें गुजरात, हिमाचल प्रदेश, कश्मीर, अरुणाचल, कर्नाटक आदि राज्य हैं। Chhattisgarh जैसे छोटे प्रदेश में भी कई बड़े प्रदेशों के मुकाबले आत्महत्या करने वालों की संख्या पिछले साल के मुकाबले बड़े हैं। वहीं चलिए चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। दूसरी ओर बड़ी खबरें हम आप लोगों को सुनाते हैं। जी हाँ दोस्तों, लोक कलाकार कल्याण संघ ने की आर्थिक सहयोग की मांग, कोरोना ने नहीं हुआ कार्यक्रम। जी हाँ, बेमेतरा नवागढ़ से बड़ी अपडेट सामने आ रही है। मां महामाया प्रांगण में तीन सितंबर को लोक कलाकार कल्याण संघ बेमेतरा की हुई बैठक, जिसमें संघ के प्रदेश महामंत्री गोपीलाल गेंदले, जिला के अध्यक्ष निशा चौबे, उपाध्यक्ष चित्र सिंह जी, संदीप दिलीप टिकरिया और हिमाचल वर्मा, पप्पू सिंह, राजू साहू, मालिक राम लहरे सहित ब्लॉक के लोक कलाकार शामिल हुए। बैठक में प्रदेश महामंत्री गेंदले ने कहा कि सभी लोक कलाकार को सरकार से आर्थिक सहयोग मिलना चाहिए। इस कोरोना काल में बेरोजगार कलाकार की मदद की सरकार ध्यान नहीं दे रही है। सरकार ने हर वर्ग को सहयोग किया है, लेकिन लोक कलाकार हैं जिन्हें Chhattisgarh की संस्कृति को संभाल कर रखा है, उनके प्रति सरकार ने कोई आर्थिक पैकेज सहायता नहीं दी है। निशा चौबे ने कहा है कि कलाकारों को जीवन यापन करने का एकमात्र साधन अपनी लोक कला का प्रदर्शन करना है, जिस पर सरकार द्वारा प्रतिबंध किया गया है। सरकार से निवेदन करते हैं कि कलाकारों की परेशानी को ध्यान में रखते हुए हमें न्याय प्रदान करें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, दूसरी ओर खबरें सामने निकल के आ रही है। जी हाँ दोस्तों, बेमेतरा हो सकता है पूर्ण लॉकडाउन जिले में और एक खासकर जिला मुख्यालय बेमेतरा में कोरोना संक्रमित मरीजों का आंकड़ा बढ़ने पर चिंता जाहिर करते हुए सेंटर ऑफ सोशल लर्निंग संस्था पर डॉक्टर सौरभ निर्वाणी ने कलेक्टर बेमेतरा को ट्विटर के माध्यम से जिले में पूर्ण लॉकडाउन करने की मांग की है। उन्होंने ट्विटर के माध्यम से कहा कि बेमेतरा में कोरोना संक्रमण की आंकड़े बेहद डराने वाली है। विधायक से लेकर अधिकारी कर्मचारी सभी इसके अपनी चपेट में ले लिए हैं। अस्पतालों में अब इलाज के लिए बिस्तरों की संख्या कम पड़ रही है। संक्रमण आंकड़े लिहाज से संसाधन सीमित है, लिहाजा एक बार फिर से जिलों को पूर्ण लॉकडाउन की जरूरत है। तो इस तरह से दोस्तों खबरें सामने निकल कर आ रही है, जहां पर बेमेतरा जिलों को फिर से पूर्ण लॉकडाउन करने की मांग की जा रही है और उम्मीद जताई जा रही है आने वाले कुछ ही दिनों में शायद हो सकता है कि बेमेतरा जिलों को फिर से लॉकडाउन कर दिया जाए, क्योंकि बेमेतरा जिले में इन दिनों काफ़ी तादाद में कोरोना संक्रमण के मामले सामने आ रहे हैं। तो एक नज़र आपको अंतर्राष्ट्रीय बाजार पर लेकर चलते हैं। जी हाँ दोस्तों, जहाँ पर जानेंगे सोने चांदी की करंट कीमत। जी हाँ, चांदी पाँच हज़ार हुआ सस्ता, सोना तीन सौ हुआ सस्ता। जी हाँ, सोने चांदी की कीमतों में गिरावट आ रही है। तीन दिन में चांदी पाँच हज़ार रुपये सस्ती हो गई और सोना भी तीन सौ रुपये सस्ता हुआ। शुक्रवार को सोना बावन हज़ार सात सौ रुपये प्रति दस ग्राम, वहीं चांदी पैंसठ हज़ार सात सौ रुपये प्रति किलो रही। सराफा विशेषज्ञों का कहना है कि दोनों की कीमतें धातु में उतार चढ़ाव बने रहने की संभावना है। सराफा दुकानों में इन दिनों ग्राहकों की बिल्कुल सुस्त है। रायपुर सराफा के अध्यक्ष हरक मालू ने बताया कि सोने चांदी में खरीदारी का इससे अच्छा मौका कहा जा सकता है। अभी कीमत धातु में गिरावट होने के संकेत हैं। आने वाले त्योहारों का ध्यान में रखते हुए ब्रांडेड कंपनियां रणनीति बना रही हैं। तो इस तरह से खबरें सामने निकल कर आ रही है। अगर आप भी सोने चांदी अगर हाल फिलहाल में खरीदने का विचार कर रहे हैं तो आप कर सकते हैं उम्मीद जताई जा रही है, अनुमान बताया जा रहा है कि आने वाले कुछ ही दिन में सोना और चांदी की कीमतों में और तेजी से गिरावट देखा जा सकता है। तो दोस्तों इस तरह से आप देख रहे थे Its chhattisgarh यूट्यूब चैनल के माध्यम से 5 september chhattisgarh की प्रमुख बड़ी खबरें। उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक जरूर से कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों को शेयर कीजिए और आपने अभी तक हमारा इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं की है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर से दबा दीजिए। Chhattisgarh रिलेटेड इंपॉर्टेंट अपडेट हम इस चैनल के माध्यम से आप लोगों तक पहुँचाते रहते हैं। मिलती है अगली वीडियो पे, नमस्कार।